Winter season आ चुका है और मार्केट में बहुत ही ज़्यादा हरी हरी पत्तियां नज़र आ रही हैं, जिसमें कि एक मेथी साग भी होती है, वो मैं मार्केट से लेके आई हूँ। इसकी कई तरह की रेसिपी बनती है। आज मैं एक रेसिपी तैयार करने वाली हूँ जो कि हम इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं और जब भी चाहे चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं, मेहमान आए उन्हें सर्व कर सकते हैं। आप इसे थोड़ा सा फ्रेश करके तल के भी दोबारा यूज कर सकते हैं, जिससे क्रंची और लगेगा, फ्रेश भी हो जाता है। तो ये प्रोसेस भी अपना सकते हैं और इसे स्टोर करके हम रख करके मतलब कि एक महीने तक कम से कम इसे यूज कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं, ये रेसिपी हम तैयार करने वाले हैं जो उसकी तैयारी करते हैं। तो हमने पत्तियाँ तोड़ लिया है, सॉफ्ट सॉफ्ट एकदम पत्तियाँ। इसका डंटी हम यूज़ नहीं करने वाले हैं, सिर्फ पत्ती का हम ही लीफ एकदम यूज़ करने वाले हैं। और अच्छे से इसको 3 पानी से धो देते हैं। कोई भी साग हो कम से कम 3 पानी से ज़रूर धोना चाहिए, क्योंकि जो भी डस्टिंग है वो अच्छी तरह से साफ़ हो जाती है। तो मैंने 3 पानी से इसे कंटिन्यू वॉश करके धो दिया है और बारीक इसको चॉप कर दिया है। चॉप करके इसे हम एक बर्तन में, कोई भी बर्तन ले लो, इसमें हम डाल देते हैं थोड़ा सा पानी, आधी कटोरी, ज़्यादा पानी नहीं क्योंकि साग में ऑलरेडी पानी होती है। और इसको हम सॉफ्ट होने तक पका लेते हैं, ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। अब हम लेंगे एक बाउल में मैदा, एक बाउल मैंने मैदा ले लिया है। अब इसमें हम ठंडी करके मेथी का जो पेस्ट तैयार किया है इसमें मिक्स कर देते हैं। अब इसे अच्छी तरह से इसमें जितनी मेथी हमने पकाया है वो सारा इसमें ऐड कर देंगे। अब स्वाद के अनुसार नमक मिला देते हैं, लाल मिर्च पाउडर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, अगर थोड़ा सा स्पाइसी चाहते हैं तो हरी मिर्च भी मिला सकते हैं, अजवाइन इसमें मिक्स कर देंगे, काली मिर्च पाउडर जिससे टेस्ट बढ़िया आता है। स्नैक्स जब भी बनाओ तो काली मिर्च ज़रूर ऐड करना। और मोयन के लिए हम इसमें डाल देते हैं ऑयल। मैंने एक कटोरी में 2 चम्मच मैदा लिया है। अब इसमें 2 चम्मच इतना ही डालूंगी ऑयल, जितना मैंने मैदा लिया है उसी की रेशियो में ऑयल डाल करके इसका मैं पेस्ट तैयार कर दूंगी। इस तरह से अच्छी तरह से पेस्ट को मिला करके इसे हम तैयार कर लेते हैं। अब इसका प्रोसेस जो है वो आगे मैं यूज़ करने वाली हूँ इस चीज़ का। अब इसे हम साइड में करके अच्छी तरह से मिला करके साइड में करके रख देते हैं। आप ध्यान देना, जितना मैंने 2 चम्मच मैदा लिया है तो 2 चम्मच ऑयल ही लेंगे। रेशियो मतलब कि सेम होना चाहिए दोनों का।
अब इसे हम साइड में रख देते हैं। अब हमने जो लिया है मैदा का जो मिक्सचर तैयार कर लिया है, अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे और जिस तरह से हम आटा गूंथते हैं इसको नीड कर लेते हैं, बढ़िया से मिला लेते हैं। और हल्के हल्के पानी में, क्योंकि ऑलरेडी साग में पानी भी है, उस पानी के साथ हमने इसमें डाला है, तो स्टार्टिंग में पता नहीं चलता है कि पानी है, लेकिन बाद में गीला हो जाता है। तो हल्के हल्के पानी डाल करके हम आटा गूँथ लेंगे इस तरह से। और थोड़ी देर सॉफ्ट होने के बाद हम बॉल तैयार कर लेते हैं। इस तरह से 4 या 5 आप बॉल तैयार कर लो एक साथ में। जितने आपने आटा गूँथा है सारा बॉल एक बार में तैयार कर लो और सेम साइज़ का बॉल होना चाहिए। बस इतना ध्यान देना है कि जो भी हम बॉल तैयार कर रहे हैं वो सेम साइज़ की होगी। अब हमने ले लिया है चकला बेलन। अब इस पे रोटी बेलेंगे। रोटी की तरह एकदम पतली, जितनी पतली रोटी होती है उतना ही बढ़िया रोटी बनता है, सॉफ्ट। तो हम उतना ही पतला हम रोटी खींच एकदम अच्छी तरह से खींच करके इसको बेलेंगे इस तरह से। आप देख रहे हो कि एक छोटा सा बॉल जो मैंने पेड़ा बनाया था, इतनी बड़ी इसकी मैंने चपाती इसको बना दिया है। सेम साइज का सारे बॉल हैं, तो सारे को इसी तरह से हम बनाएंगे एक साथ। सबसे पहले हम सारे चपाती बेल लेते हैं। एकदम पतली होनी चाहिए चपाती जो हम लोग बेल रहे हैं। इस तरह से हम सारे बेल लेते हैं और साइड में करके रखते जाएंगे। तो मैंने 5 जितनी आटा थी 5 या 6 बॉल तैयार किया है। आपके पास जितनी क्वांटिटी है, जैसे कि आप जितना भी करोगे तो क्वांटिटी उतना ही ज़्यादा होगा। अगर 7 है 8 चपाती तैयार करोगे तो उतना ही उसका थिकनेस ज़्यादा होगा, बड़ा होगा उसी अकॉर्डिंग। तो मैंने लिया है 5 का लेयर तैयार करूँगी। अब इसमें मैं स्प्रिंग कर रही हूँ मैदा। स्टार्टिंग में पहले मैदा इस तरह से स्प्रिंग करेंगे और इसके ऊपर जो मैंने तैयार किया था घोल, वो इसको फैला देते हैं अच्छी तरह से।
फैलाने के बाद हम इसमें एक जो चपाती है इसके ऊपर रख देंगे और सेम प्रोसेस उसी तरह से हम लेयर बाय लेयर करते जाएंगे। अगर आप 5 बना रहे हो तो पांचों को इसी तरह से लेयर बाय लेयर करेंगे, या 6 बना रहे हो तो उसी अनुसार सारे चपाती को हम ऐड करते जाएंगे इसी तरह से जितने हमने बनाया है। और इस पर से इस तरह से ऊपर से फिर हम डालेंगे, स्प्रिंग करेंगे मैदा और उसके ऊपर इस तरह से मैंने सारे कर लिए हैं। अब इस तरह जितने था हमने बेला हुआ वो सारा इस तरह से ऐड कर दिया है। अब इसको हम इस तरह से रोल करेंगे। आप ध्यान देना किस तरह से मैं रोल कर रही हूँ। इस तरह से रोल करूँगी। आप जितनी चपाती बनाए हो उतना यूज कर सकते हो। रोल इस तरह से करेंगे और इसको लेकिन पतला करना पड़ेगा, साइज बड़ी हो जाएगी इस तरह से। अभी ये मोटा लग रहा है। अब इसको हम अच्छे से चिकना करेंगे। अभी बहुत ज़्यादा ये मोटा लग रहा है। इसको चिपकाने के लिए थोड़ा सा साइड में हम जो घोल तैयार किए हैं वो ऐड इस तरह से लगा देते हैं, जिससे हम लोग अगर इसको तलेंगे तो ये निकले नहीं। अब इसे हम लंबा सा इस तरह से रोल करके बना लेते हैं। अब इसे हम इस तरह से शेप में कटिंग करेंगे। तो चाकू ले करके इस तरह से आप कट कर दोगे। अब देखो बढ़िया सा ये आ गया है हमारा शेप, लच्छेदार का शेप इस तरह से आ जाता है।
अब इस तरह से करने के बाद हल्का सा हम इसे प्रेस कर देते हैं थोड़ा सा, जिससे और बढ़िया शेप आ जाएगा। इस तरह से हाथों से प्रेस कर देंगे और इसे हम एक साथ रख देंगे। ये सारा इस तरह से कटिंग करने के बाद हो गया है। ये लच्छेदार मठरी जो तैयार होगी बहुत ही खस्ता भी होगी, क्योंकि एक तो मैंने लेयर बाय लेयर लगाया है मोयन। तेल स्मोकी गरम करेंगे और उसके बाद स्लो कर देते हैं। जब हम फ्राई करेंगे तो इसको स्लो कर देंगे। इसे उलट पलट करके हम तल देंगे। ये बहुत ही क्रंची बनता है। रीज़न ये है कि एक तो मोयन के लिए हमने ऑयल डाला है और उसके बाद लेयर बाय लेयर इसमें ऑयल डाला है, जिससे क्या होता है कि जो भी हमने लेयर तैयार किया वो बहुत ही बाद में क्रंची भी हो जाता है और बहुत आसानी से ये ब्रेक भी कर जाता है तोड़ने पे। हम इसे स्टोर करके रख सकते हैं और जब चाहें इसको क्या होता है कि रीफ्राई भी करके इसको फ्रेश कर सकते हैं। आप रख दो डब्बे में और अगर चाहते हैं कि फ्रेश एकदम खाना तो दोबारा ऑयल को गर्म करके इसको रीफ्राई करके एंजॉय कर सकते हैं। बहुत उससे और टेस्ट बढ़िया आ जाता है। इस तरह से हम ब्राउन कलर तक इसे उलट पलट के तल देते हैं। बहुत ही क्रंची अंदर से और खाने में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी भी है। तो सर्दी के मौसम का एकदम बेहतरीन हमारा स्नैक्स तैयार हो जाएगा। जब चाहे तब इसे आप खा सकते हैं और इसको रीफ्राई करके फ्रेश करके भी हम इंजॉय कर सकते हैं। तो कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा और आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कर देना।